Good morning, लालबगर सिंटे कोलेज के YouTube चैनल पे मैं Mrs. Case है जी, इंटर की सभी छात्राओं का स्वागत करती हैं, आज हम integration में, integration of f'x upon f'x type के questions को देखेंगे, जो इस प्रकार है, integration of e की power x, e की power x plus 1 में, हम e की power x plus 1 को t माल लेते हैं, जिससे e x dx बराबर d t प्राप्त होगा, और ये ह हमें प्राप्त होगा, e x dx बराबर d t लिखेंगे, नीचे upon t, dt upon t, जो कि log t होगा, log 1 plus e x प्राप्त होगा, इसी प्रकार से, next question देखें, cortex upon log sin x में, log sin x को t मान लेजिए, तो log sin x का differentiation 1 upon x से, 1 upon sin x, by chain rule d by dx of sin x हो जाएगा, cos x, तो इस प्रकार हमें प्राप्त होगा, cortex dx इस प्रकार से, हम इन प्रश्नों को करते हैं, next, जो आपको assignment 2 दिया था, उसका हल भी देख लीजिए, assignment 2 की ये question से, इसमें x cos x4 में x4 को t मानते हैं, तो बहुत इसलिए, cos t dt मे रिडियोस हो जाएगा, और sin t इस प्रकार इसका हल प्राप्त होगा, log x upon x में, log x को t मान तो 2 dt प्राप्त होगा, और यह इसका हल प्राप्त होगा, x upon 1 plus x4 में, हम इसको 1 plus x square का होल स्कार रिखेंगे, x square को t मानेंगे, तो x dx आपका half dt प्राप्त होगा, और इस तरह से dt upon 1 plus t square, 10 inverse t, अर्था 10 inverse x square में आपका answer आएगा, X3 आपा 1 प्लस X की प्र रेट में, इसको 4 का होल इसको लिखेंगे, X4 को T माल लेंगे और यह आपको आ जाएगा, X3D X जो हो जाएगा, 1 by 4 DT राप्त होगा और इस तरह से आपको 1 by 4 10 inverse T राप्त होगा, 1 by 4 10 inverse X4 इस पकार इन सब questions को आप अपने notebook में कर लें और टैली कर लें अपने questions से और जितने formula हम ने दी है उनको learn करें कल फिर हम मिलते हैं उन्हे questions के साथ थेंक यू